ओम हनुमते नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। मैं तो कन्या राशि आप पिछले नौ सालों से आपकी बर्बादी का हवन कर रहा है। यह एक इंसान, सावधान हो जाइए, दुश्मन का टोटका कम करें। उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को देख लिया तो आप बच जाओगे, क्योंकि आज बहुत बड़ी सच्चाई हम बताने वाले हैं। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जय मां काली अवश्य लिख दीजिएगा। समय खुद को बदलने का है, लोगों को बदलकर कुछ नहीं होने वाला। आप खुद को बदल लिए। आपके अंदर जो शर्म है उस शर्म को अलविदा कीजिए। आपके अंदर जो डर है उस डर को समाप्त करिए। आपको खुद के अंदर आत्मविश्वास भरना होगा। लोग आपका बुरा बनाने वाले हैं, बुरा चाहने वाले हैं, षड्यंत्र रचने वाले हैं, लेकिन आपको उनके चाल का शिकार नहीं होना है। आपको पूरी तरह से अपने कर्म पथ पर अडिग रहना है और चारों ओर पैनी निगाहें भी बनाए रखनी है। संपर्क सूत्र भी बनाए रखने हैं कि कौन क्या कर रहा है और किसकी क्या योजना है, गतिविधियां बाहर क्या चल रही है, उसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए। आपका जो व्यवहार है उससे लोग बहुत प्रभावित होंगे, लेकिन आपकी तरक्की देखकर कुछ लोग आपसे बहुत ज्यादा जलेंगे, तो वह आपकी बर्बादी के लिए षड्यंत्र भी रच सकते हैं। तो करना दोस्तों क्या है दोस्त, आपको सुबह सुबह जब आपको उठना है तो सर्वप्रथम अपनी हथेलियों को आपस में मिलाना है और इस मंत्र का जाप करना है। कराएगे वस्ते लक्ष्मी है, कर मध्य सरस्वती है, कर मूल्य तु गोविंदा प्रभा ते कर दर्शनम। इस मंत्र के उच्चारण को दोनों हथेलियों को आपस में जोड़ करके आपको करना है। बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और दुश्मन रास्ते से हट जाएंगे। बेरोजगार लोगों को रोजगार की नई संभावनाएं बन रही हैं। मौका बहुत अच्छा है। आप कोशिश करिएगा कि समय का पूरा इस्तेमाल करें। एक बार एक इंसान ने समय से पूछा कि मैं लगातार हार क्यों जाता हूं? तब समय ने जवाब देते हुए कहा कि चाहे धूप हो, चाहे छाव हो, काली रात हो, बरसात हो, जिंदगी में कितने भी बुरे हालात हो, मैं हर वक्त चलता रहता हूं। इसीलिए इसी कारण मैं जीत जाता हूं। इंसान अगर तू भी मेरे साथ चलेगा तो मैं तुझे कभी हारने नहीं दूंगा। जो इंसान समय के साथ चलता है वह जीवन में कभी नहीं हारता। ये बात आप ध्यान रखिएगा। आप जहां पर भी काम करते हैं, जो भी आपके सहकर्मी हैं, जितना भी बड़ा आपका ग्रुप है, उन सभी के बीच में आपकी लोकप्रियता बढ़ने वाली है, क्योंकि आप मेहनती हैं, कर्मठ हैं। आप कामों को बहुत ईमानदारी से दिल लगाकर करते हैं। लेकिन वहां पर कुछ लोग तो होंगे जो खुश होंगे कि आपकी लोकप्रियता बढ़ रही है, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे कि अब आपको रास्ते से हटाना होगा।
कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो प्लानिंग करने लग जाएंगे कि इस व्यक्ति को नीचे कैसे लाया जाए, तो वह अफवाहें उड़ढ़ा देंगे आपके खिलाफ, किसी और को आपके खिलाफ भड़का देंगे, बॉस से आपकी चुगली कर देंगे या आपके डॉक्यूमेंट के साथ छेड़छाड़ी कर देंगे। ऐसे लोगों से जो आपके कर्म क्षेत्र में आपसे जलते हैं, उनसे बहुत ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है। हम आपको बता रहे हैं, आपके प्रेम में थोड़ी बहुत दूरियां बन सकती हैं, जो दूरियां बनाएंगे आपके प्रेमी के परिजन। थोड़ा सा संभल कर रहिए, अपना पक्ष मजबूत रखिए, अपने चरित्र को खराब मत होने दीजिए और उनको यह बता दीजिए कि आप कितने पावन और कितने ईमानदार हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अपनी पुरानी सोच को भी जरा बदलिए। कई बार हमारे रिश्ते ज्यादा इसलिए भी नहीं टिक पाते क्योंकि सामने वाला साथी नए विचारों वाला होता है और हम वही पुरानी सोच के साथ जी रहे होते हैं। तो कई बार इसी कारण रिश्ते टूट जाते हैं। तो अपनी सोच को अपडेट करने की जरूरत है। आगे वीडियो में कुछ सावधानियां बताएंगे। अंत में बहुत जरूरी दो उपाय दिए जाएंगे। थोड़ा सा समय निकालकर अगर आप भी वीडियो को अंत तक देखेंगे तो लाभ होने से कोई रोक नहीं पाएगा। मेहनत का उचित परिणाम तो हासिल होगा ही होगा, लेकिन दोस्तों अपनी बात को चार जनों के बीच रखने का मौका भी आपको प्राप्त होगा। अब वहां पर अगर आप रह गए, नहीं बोल पाए, मुंह से शब्द नहीं निकला तो बाजी हाथ से चली जाएगी। कहते हैं जिसने करी शर्म उसके फूटे करम। तो आपको यह डिसाइड करना है कि लोगों के बीच बात रखने का हुनर सीखना है, शर्माना नहीं है, शर्म को अलविदा कहना है। वरना दोस्तों कुछ और लोग हैं जो बाजी मार जाएंगे। उतावलापन आपके अंदर खूब सारा रहेगा। अच्छी बात है, उत्साहित रहिए आप, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अति आत्मविश्वास मत लाइए अपने अंदर, क्योंकि इंसान चाहे कितना भी गोरा क्यों ना हो जाए, उसकी परछाई हमेशा काली रहती है। मैं श्रेष्ठ हूं, मैं काम कर सकता हूं, ये तो आत्मविश्वास है, लेकिन इस दुनिया में मैं ही सर्वश्रेष्ठ हूं और इस काम को मैं ही कर सकता हूं, मेरे अलावा कोई नहीं कर सकता। यह अति आत्मविश्वास है। इस तरह के अति आत्मविश्वास से आपको बचना है। अत्यधिक आतुरता या कामुकता आपके प्रेम संबंधों को भी खराब कर सकती है। थोड़ा भावनाओं को उनके भी समझिए और उनकी बात का भी मान रखिए। अकेले हैं तो नए मित्र बनने वाले हैं। अनैतिक संबंधों में उलझना नहीं है, यही आपके लव लाइफ के लिए बेहतर रहेगा। हम आपको फिर बता रहे हैं, कोई है जो आपकी मौत का नारियल फोड़ रहा है। अब जो इंसान ऐसा कर रहा है उस आधार पर आपकी बुद्धि भटक सकती है। आपका जो ध्यान है वो कहीं ना कहीं अनैतिकता की ओर जा सकता है। तो खुद को संभालिए, अपने रिश्तों को संभालिए, अपने भविष्य को संभालिए।
आप में से कुछ लोगों को व्यावसायिक साथी या किसी करीबी सहयोगियों से समस्त समस्या हो सकती है। कई बार हमें किसी का व्यवहार नहीं जमता। अब गुस्से में कभी-कभी ऐसे शब्द निकल जाते हैं जो तीर से भी ज्यादा भेदन क्षमता करते हैं, तो ऐसे में आपको उस व्यक्ति को मनाना है। पुनः नाराजगी और समस्याएं, इन्हें अलविदा कहना है, क्योंकि जिंदगी में चार दिन की जिंदगी है। इसमें भी हम लड़ झगड़ के दिन निकालेंगे तो फिर जिंदगी का मजा कब ले पाएंगे। नए कार्यस्थल से जुड़ने का मौका मिल सकता है, नए उपक्रमों को इस्तेमाल करने का मौका मिल सकता है। साथ ही साथ प्रेमपूर्ण संपर्क यदि कोई हो तो बहुत ही बढ़िया आपके लिए रिजल्ट आएगा। हर काम को प्रेमपूर्वक करिए, विनम्रतापूर्वक सभी से बात करिए, आपको बहुत अच्छे नतीजे मिलेंगे। ऑफिस में जो आपके सीनियर है वह आपके काम से बड़े खुश रहेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, कुल मिलाकर के आने वाला जो छह दिनों का समय है, 16 जून से लेकर 22 जून का समय वाकई में आपको बहुत कुछ सिखाने वाला है। आपकी किस्मत में चार चांद लगाने वाला है, आपके सौदों को अंतिम रूप देने वाला है, साथ ही साथ आपके आसपास नए अधिग्रहण बनाने वाला है। संतुष्टि आपके जीवन में होगी और बेहतरीन स्वास्थ्य लाभ आप अर्जित करेंगे। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखें, मन में कोई एक ऐसा तरीका आएगा कि इस काम को मैं इस तरह से करता हूं तो वहां पर काम बिगड़ सकता है। जिस तरीके से काम किया जाता है आप उसी तरीके से करें। अगर आपके किसी मित्र के साथ अनबन हुई थी तो आप आगे रहकर उनसे दोस्ती का हाथ पुनः बढ़ाइए, क्योंकि आप उससे छोटे या बड़े नहीं हो जाएंगे, लेकिन आपकी दोस्ती संभल जाएगी। स्वास्थ्य में बहुत मंगलमय समय है, बस थोड़ा सा बाहर का खाना आपको परेशान करेगा। बाकी स्थितियां काफी सही है। भावनात्मक रिश्तों को सुधारने के लिए आपको कई कॉम्प्रोमाइज करने पड़ेंगे, तो वहां चिंता नहीं करनी है। अब हम आपको दो उपाय बताना चाहते हैं। ये दोनों उपाय आपके लिए बहुत सर्वसिद्धकारी और चमत्कारिक साबित होने वाले हैं। किस्मत तो चमकेगी ही चमकेगी, साथ ही में जिंदगी एक नया मोड़ लेगी और आपके जीवन में बेहतरी इन पलों को ऐड करेगी। सबसे पहला उपाय दोस्तों, हम आपको बताएंगे शुक्रवार के लिए। शुक्रवार के दिन आपको एक दक्षिणावर्ती शंख की जरूरत पड़ने वाली है। इस उपाय को करने के लिए एक दक्षिणावर्ती शंख लीजिए, उसके अंदर जल भरिए और उससे भगवान विष्णु का अभिषेक करिए। तनाव चमत्कारिक उपाय है, सरल उपाय है, करने से भगवान विष्णु की कृपा तो मिलेगी ही, साथ ही में यह उपाय माता लक्ष्मी को बड़ा प्रिय है। माता लक्ष्मी की कृपा बन जाएगी तो धन संपदा का तो यूं ही विस्तार हो जाएगा। दोस्तों, आने वाले पांच दिनों में क्या बड़ी घटना घटने वाली है? गुरुदेव कहते हैं, मनुष्य का जीवन एक झूले के समान रहता है। जी हाँ दोस्तों, यानी कि जिस प्रकार झूला एक गति से आगे जाता है, उसी गति से पुनः पीछे भी आता है। इसी प्रकार मनुष्य के जीवन में दुखों का झूला जिस गति से आगे जाता है, सुखों की बहार लेकर उसी गति से उसे पीछे भी आना पड़ता है। क्योंकि मित्रों, ये मनुष्य का जीवन इसी प्रकार चलता था, इसी प्रकार चलता है और इसी प्रकार चलता रहेगा।
आप दुखों को देखकर कभी भी डरे ना, बल्कि और अधिक मेहनत करें। तो गुरुदेव का ज्ञान यदि अच्छा लगा हो, समझ आया हो, तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट बॉक्स में जाकर हर हर महादेव जरूर लिख दें। आइए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आपकी आज की खास महत्वपूर्ण जानकारी ही के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें, दफ्तर में आने वाले इस दिन में आपको विपरीत परिस्थितियों में भी अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान देने का प्रयास करना होगा। जी हां मित्रों, आज आप देखेंगे दफ्तर में जो आपके बॉस से यानी कि जो आपके वरिष्ठ अधिकारी हैं, वह आज आप पर काफी बड़ा जिम्मेदारी सौंप सकते हैं। काफी महत्वपूर्ण काम आपको दिया जा सकता है। ऐसे में दोस्तों, दफ्तर में इस दिन आपकी तिनके भर सी गलती भी आपके लिए हाथी जितना बड़ा नुकसान लेकर आ जाएगी। इसलिए दोस्तों, इस दिन गलती करने से बचें। साथ ही आपको बता दें, व्यापार से जुड़े जातकों को लाभ कमाने का कोई बहुत सुंदर मौका, कोई बहुत बढ़िया अवसर प्राप्त होगा। यदि दोस्तों लंबे समय से आप अपने कारोबार को आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं, अपने कारोबार को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाने का विचार कर रहे हैं, तो यह दिन आपके लिए बहुत ही शुभ दिन साबित होगा। परंतु जल्दबाजी में आकर, हड़बड़ाहट में आकर इस दिन आपको फैसला नहीं लेना है। शांति से सोच समझकर बुद्धिमानी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा। साथ ही मित्रों, पैसों के मामलों में अगर बात की जाए तो दिन काफी खर्चीला नजर आ रहा है। तो पैसों के मामलों में इस दिन बहुत अधिक खर्च आपका हो सकता है। तो इस दिन आप इस बात का ध्यान रखें कि अपनी मेहनत से कमाया हुआ पैसा, अपनी मेहनत से कमाया हुआ धन इस दिन आप ऐसे ही फिजूल में व्यर्थ न जाने दें, अन्यथा मित्रों दिक्कतों में आप फंस सकते हैं। साथ ही पारिवारिक जीवन में इस दिन काफी खुशियां आती हुई नजर आ रही है। यदि लंबे समय से घर परिवार में किसी बात को लेकर कोई विवाद चल रहा है, किसी बात को लेकर यदि आपस में अनबन चलती आ रही थी, तो वह सभी विवाद, वह सभी अनबन इस दिन दूर हो सकती है। यदि दोस्तों जमीन जायदाद से जुड़ा आप कोई काम करते हैं तो आने वाला यह दिन आपको सावधान रहने के इशारे दे रहा है। जी हां मित्रों, क्योंकि इस नाम के कोई अपने ही भरोसेमंद लोग ही आपको धोखा दे सकते हैं और ऐसे में दोस्तों आज आपका भारी भरकम नुकसान होने के आसार बन रहे हैं। इसलिए प्रॉपर्टी से जुड़ा काम करने वाले जातक आज अपने ही लोगों से थोड़ा सावधान रहें, अन्यथा मित्रों नुकसान झेलना पड़ सकता है। साथ ही दोस्तों, स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के मामले में आप देखेंगे कि यदि लंबे समय से परेशानियां चलती आ रही थीं, लंबे समय से यदि दिक्कतें चलती आ रही थीं, तो वह सभी बाधाएं, वह सभी परेशानियां अब दूर होगी। साथ ही स्वास्थ्य को लेकर दिन आपके लिए काफी ही शुभ साबित होगा।
अगर दोस्तों आप यात्रा पर जाने का कोई विचार कर रहे हैं तो यह दिन आपके लिए बहुत ही शुभ दिन साबित होगा। परंतु जल्दबाजी में आकर, हड़बड़ाहट में आकर इस दिन आपको फैसला नहीं लेना है। शांति से सोच समझकर बुद्धिमानी के साथ आपको आगे बढ़ना होगा। साथ ही मित्रों, पैसों के मामलों में अगर बात की जाए तो दिन काफी खर्चीला नजर आ रहा है। तो पैसों के मामलों में इस दिन बहुत अधिक खर्च आपका हो सकता है। तो इस दिन आप इस बात का ध्यान रखें कि अपनी मेहनत से कमाया हुआ पैसा, अपनी मेहनत से कमाया हुआ धन इस दिन आप ऐसे ही फिजूल में व्यर्थ न जाने दें, अन्यथा मित्रों दिक्कतों में आप फंस सकते हैं। साथ ही पारिवारिक जीवन में इस दिन काफी खुशियां आती हुई नजर आ रही हैं। यदि लंबे समय से घर परिवार में किसी बात को लेकर कोई विवाद चल रहा है, किसी बात को लेकर यदि आपस में अनबन चलती आ रही थी, तो वह सभी विवाद, वह सभी अनबन इस दिन दूर हो सकती है। यदि दोस्तों जमीन जायदाद से जुड़ा आप कोई काम करते हैं तो आने वाला यह दिन आपको सावधान रहने के इशारे दे रहा है। जी हां मित्रों, क्योंकि इस नाम के कोई अपने ही भरोसेमंद लोग ही आपको धोखा दे सकते हैं और ऐसे में दोस्तों आज आपका भारी भरकम नुकसान होने के आसार बन रहे हैं। इसलिए प्रॉपर्टी से जुड़ा काम करने वाले जातक आज अपने ही लोगों से थोड़ा सावधान रहें, अन्यथा मित्रों नुकसान झेलना पड़ डी डी एच सकता है। साथ ही दोस्तों स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के मामले में आप देखेंगे कि यदि लंबे समय से परेशानियां चलती आ रही थीं, लंबे समय से यदि दिक्कतें चलती आ रही थीं, तो वह सभी बाधाएं व सभी परेशानियां अब दूर होंगी। साथ ही स्वास्थ्य को लेकर दिन आपके लिए काफी ही शुभ साबित होगा। अगर दोस्तों आप यात्रा पर जाने का कोई विचार कर रहे हैं, यात्रा पर जाने का कोई मूड बना रहे हैं, तो दिन आपके लिए बेहद ही शुभ रहेगा। जी हां मित्रों, इस दिन आप देखेंगे आप जिस यात्रा पर जाने की योजना बना रहे हैं उस यात्रा पर जाने से आपके काम सफल होंगे। साथ ही दोस्तों जिस काम के लिए आप जा रहे हैं उस काम में आपको बहुत बड़ी सफलता प्राप्त होगी। साथ ही इस बात का ध्यान रखना दोस्तों कि अपना हर काम इस दिन आपको मन लगाकर करना है, तो चाहे कोई छोटे से छोटा काम हो या फिर कोई विशाल से विशाल, बड़े से बड़ा काम हो, हर काम में मित्रों अपना मन लगाकर रखना, क्योंकि इस दिन यदि आपका मन नहीं लगेगा तो कामों में सफलता ही प्राप्त नहीं होगी। साथ ही सकारात्मक विचार वाले लोगों के साथ समय बिताने की आपको सलाह दी जाती है। मित्रों, यह दिन आपके लिए सुनहरे अवसर लेकर आ रहा है, बड़े मौके लेकर आ रहा है, तो ऐसे में ध्यान रखिएगा कि इस दिन जितना हो सके सकारात्मक विचार वाले, अच्छी बुद्धि वाले लोगों के साथ समय व्यतीत करें, ताकि मित्रों आपके जीवन में जो बाधाएं, जो दुख, जो कष्ट चलते आ रहे हैं, उनसे आप जल्द से जल्द मुक्ति पा सकें।
इसलिए मित्रों, नकारात्मक बात वाले, नकारात्मक विचार वाले लोगों से आपको दूरियां बनाकर रखना होगा, अन्यथा दोस्तों यह नकारात्मक लोग आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगे और जीवन में दर दर आप भटकते रहेंगे। इसलिए सोच समझकर बुद्धिमानी से अपना फैसला लें। साथ ही मित्रों, हो सकता है कि काफी मेहनत और काफी परिश्रम करने के बावजूद भी इस दिन किसी किसी काम में आपको सफलता प्राप्त ना हो पाए। जब तो ऐसा होता है कि हम किसी काम को पूरा करने के लिए सच्चे मन से मेहनत कर रहे होते हैं, परंतु फिर भी हमें उस काम में वह सफलता प्राप्त नहीं हो पाती जिसके कि हम हकदार हैं या फिर जो हम सोच कर बैठे हैं। ऐसे में दोस्तों, इस दिन छोटी छोटी असफलताओं से आप निराश ना हो, महादेव का नाम लें और पुनः डबल जोर से, डबल मेहनत से प्रयास करने का ठान लीजिए। जब आप देखेंगे कि यदि आप हार नहीं मानेंगे तो आप हारेंगे तो बिल्कुल भी नहीं, और एक न एक दिन सफलता प्राप्त जरूर करेंगे। इसलिए मेहनत करने से इस दिन आपको पीछे नहीं हटना है। अब दोस्तों, एक उपाय ध्यान से सुनिएगा। अगर आप मानसिक तनाव से पीड़ित हैं और इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो सोमवार के दिन भगवान शिव और माता पार्वती की विधि विधान से पूजा अर्चना करें और शिवलिंग का कच्चे दूध से अभिषेक करें। इससे कुंडली में कमजोर चंद्रमा को मजबूती मिलती है और मानसिक तनाव दूर होता है। अगर किसी जातक के विवाह में अड़चन आ रही है तो उसे सोमवार के दिन गंगाजल में काले तिल मिलाकर भगवान शिव का अभिषेक करना चाहिए। इस उपाय से कुंडली में दूषित ग्रहों का नकारात्मक प्रभाव भी कम होता है। शिव पुराण में अनेक उपाय बताए गए हैं जिनसे व्यक्ति सुख सुविधाओं में वृद्धि प्राप्त कर सकता है और अपने पितरों को प्रसन्न कर सकता है। प्रतिदिन गरीबों और जरूरतमंदों को गेहूं का दान करें। ये दान आपके पितरों को प्रसन्न करेगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि लाएगा। प्रतिदिन भगवान शिव को गेहूं के आटे से बनी रोटी, पूरी या हलवा का भोग लगाएं। ये भोग भगवान शिव को स्वीकार होगा और वे आपके जीवन में खुशियां लाएंगे। प्रतिदिन गेहूं की रोटी का सेवन करें। गेहूं सात्विक अनाज है और इसका सेवन करने से आपके मन में सकारात्मक विचार आएंगे और आपका जीवन खुशहाल होगा। मित्रों, अगर अचानक धन लाभ की स्थिति बन रही हो किंतु लाभ नहीं मिल रही हो तो गोपी चंदन की नौ डालियां लेकर केले के वृक्ष पर टांग पीले धागे से बांधकर टांग दीजिए। मित्रों, धन की सारी रुकावटें दूर हो जाएंगी और अचानक धन प्राप्ति के योग्य बनेंगे। कुछ नहीं करना है, कोई धन नहीं लगाना है, सिर्फ आपको गोपी चंदन की नौ डालियां लेनी है और केले के वृक्ष पर पीले धागे से बांध देनी है। यह उपाय एक बार अवश्य आजमा लेगा। तो आइए बात करते हैं कि 24 घंटों का आने वाला खेल कैसा रहेगा।
मित्रों, तरोताजा होने के लिए अच्छी तरह से आराम करने पर आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि जब जितना आराम आप करेंगे जीवन में उतनी ही शांति और सोचने की क्षमता आपकी बढ़ेगी। साथ ही आपको बता देते हैं कि नए करार फायदेमंद दिख सकते हैं, लेकिन वे उम्मीद के मुताबिक लाभ नहीं पहुंचाएंगे। आपके पास जो नए करार हैं उन करारों पर ध्यान दीजिए। मित्रों, जीवन में यदि आगे बढ़ना है तो उन बातों को ध्यान में रखना होगा जो आपको सीखने को मिल रही है। मित्रों, बता देते हैं कि निवेश करते समय आप जल्दबाजी में निर्णय न लें। यदि आपने जल्दबाजी में निर्णय लिया तो वे उम्मीद के मुताबिक लाभ नहीं पहुंचा पाएंगे। आपका ऊर्जा से भरा और जिंदा दिल और गर्मजोशी से भरा व्यवहार आपके आसपास के अपने लोगों को खुश कर देगा। साथ ही जीवन में आपके भी खुशियां प्राप्त होंगी। आप जीवन में सच्चे प्रेम की कमी का अनुभव करेंगे। मित्रों, आपका जीवन बहुत अच्छे से व्यतीत होगा। मित्र, आप देखेंगे कि जीवन में जिन जिन लोगों से आपको मिलकर खुशी होती है वे लोग आपके करीब रहेंगे। ज्यादा चिंता न करें, हर चीज समय के साथ बदलती है और इसलिए आपकी रोमांटिक जिंदगी में भी बहुत ही जल्दी बदलाव आएगा। मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि यदि साझेदारी कर रहे हैं तो साझेदारी के लिए अच्छा मौका है, लेकिन भली भांति सोचकर ही कदम बढ़ाएंगे तो आपके लिए और भी बेहतरीन होगा। जी हां, खाली वक्त का इस्तेमाल करने की सलाह आपको दी जाती है। खाली वक्त का इस्तेमाल करना आपको सीखना ही होगा, नहीं तो जीवन में आप कई लोगों से पीछे रह जाएंगे। आपकी व्यस्ततम दिनचर्या के चलते, आपकी दिनचर्या के चलते आपका जीवन साथी आपके ऊपर शक कर सकता है, क्योंकि आप उन्हें समय देने में सक्षम नहीं हैं। लेकिन मित्रों, दिन के अंत तक वह आपकी बात समझेगा और आपको गले लगाएगा और नाराजगी भी दूर करेगा। पराई स्त्री के प्रति साफ नजर रखना एक मित्रों बहुत ही समझदार व्यक्ति का गुण होता है। ध्यान रखें, यदि आप शादीशुदा हैं, आपकी अगर सगाई भी हो गई है तो आपको पराई स्त्री के प्रति गंदी नजर नहीं रखना है, नहीं तो उससे आपके देवी देवताओं से रूठ सकते हैं। शारीरिक और मानसिक लाभ के लिए ध्यान और योग करना उपयोगी होगा। मित्रों, जिन लोगों ने किसी से उधार लिया है उन्हें किसी भी हालत में उधार चुकाना पड़ सकता है। यदि किसी व्यक्ति ने आपकी बुरे वक्त में मदद की है तो आपका हक बनता है मित्र की उनकी आप भी मदद करें, क्योंकि सामने वाले व्यक्ति को पैसों की जरूरत होगी तभी इस वक्त वह आपसे उधार दिया हुआ पैसा मांग रहा है। मित्रों, बता देते हैं कि अगर आप किसी को उधार चुका रहे हैं तो थोड़ी सी आर्थिक स्थिति कमजोर हो जाएगी।
समय को खास बनाने के लिए शाम को परिवार के साथ किसी अच्छी जगह खाना खाने जाएं। संभव है कि कोई आपसे अपने प्यार का इजहार करे। काम में मन लगाएं और जज्बाती बातों से बचें। मित्रों, जरूरतमंदों की मदद करने की आपकी खासियत आपको सम्मान दिलाएगी। क्या आपको पता है कि आपका जीवन साथी वाकई आपके लिए फरिश्ता है? आज का दिन आपके लिए कारोबार के मामले में अच्छा रहने वाला है। आपको नकारात्मक लोगों से दूरी बनाकर रखनी होगी, नहीं तो इसका असर आपके काम पर पड़ सकता है। कार्य क्षेत्र में आपकी रुचि बढ़ेगी और आपको अपने कामों पर पूरा ध्यान देना होगा। बंधुत्व की भावना को बल मिलेगा। सहयोग की भावना आपके मन में बनी रहेगी और विभिन्न कार्यों में आप अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आपको माताजी की सेहत के प्रति सचेत रहना होगा। विद्यार्थियों को बौद्धिक व मानसिक बोझ से छुटकारा मिलता दिख रहा है। आपको किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जाने का मौका मिल सकता है। आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। परिवार में खुशियां बढ़ेंगी और सभी लोग एक दूसरे के प्रति आकर्षित होंगे। यदि पारिवारिक रिश्तों में कुछ दूरियां चल रही थीं तो वह भी दूर होगी। यदि आप संतान की नौकरी को लेकर परेशान चल रहे थे तो किसी अच्छी नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। नवीन रिश्तों को बनाने की कोशिशें में आप लगे रहेंगे। आपके घर किसी मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है। ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति आपसे मेल मिलाप करने आ सकता है। आज का दिन आपके लिए रचनात्मक कार्य से जुड़कर नाम कमाने के लिए रहेगा। आपकी साख और सम्मान में वृद्धि होगी। आप विभिन्न क्षेत्रों में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आपको कोई बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है और शेयर मार्केट में निवेश से आपको अच्छा लाभ मिलेगा। जो जातक प्रॉपर्टी डीलिंग का काम कर रहे हैं, वह किसी बड़ी डील को बहुत ही सोच विचार कर फाइनल करें। आपकी कोई गुप्त बात परिवार के सदस्यों के सामने उजागर हो सकती है, जिसके कारण जीवन साथी से आपकी कहासुनी हो सकती है। आपको पिताजी की सेहत के प्रति सचेत रहना होगा। आज का दिन आपके लिए व्यवसाय की योजनाओं को बहुत ही समझदारी से बनाने के लिए रहेगा। आपकी आय में वृद्धि होगी, परिजनों का सहयोग मिलेगा और व्यवसाय की योजनाएं फैलेगी। आप आय बढ़ाने का प्रयास करेंगे। आर्थिक गतिविधियों से संबंधित महत्वपूर्ण कार्य में आप तेजी दिखाएंगे और नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को कोई शुभ सूचना सुनने को मिल सकती है। संतान को यदि आप कोई जिम्मेदारी देंगे तो वह उसमें डील दे सकते हैं, जिसके कारण आपका मन परेशान रहेगा। आपने यदि किसी संपत्ति का सौदा किया तो वह भी बाद में आपके लिए नुकसानदायक साबित होगा। शुक्रवार सप्ताह का पांचवा दिन है और आप अपने सभी लंबित कार्यों को पूरा करने के लिए सप्ताहांत के लिए तैयार हैं। यह विश्व के निर्माण को साकार करने वाली देवी भुवनेश्वरी का दिन है, तो शुक्रवार के दिन।
मित्रों, यदि आप हानिकारक बीमारियों से बचना चाहते हैं तो सुबह जल्दी उठकर भुवनेश्वरी देवी के मंत्र का जाप करें। भुवनेश्वरी देवी का मंत्र आपको हमारे वीडियो के कमेंट में दिख जाएगा, अवश्य एक बार पीआरएच लीजिएगा। तो अपनी भावनाओं पर, खास तौर पर गुस्से पर काबू रखने की सलाह आपको दी जाती है। मित्रों, आपके माता पक्ष से आपको धन लाभ होने की पूरी संभावना इस वक्त बन रही है, तो बता देते हैं कि अपनी माता के स्वास्थ्य में आपको थोड़ी सी गिरावट देखने को भी मिल सकती है। हो सकता है कि आपको मित्रों अचानक उनको कहीं हॉस्पिटल लेकर जाना पड़े, तो आप तुरंत लेकर जाएं और बिल्कुल भी लापरवाही न करें। मित्रों, इस वक्त एक संकेत आपको मिल रहा है कि आपके मामा या नाना आपकी आर्थिक मदद करने के लिए आगे आएंगे, जिनसे आपको पूरा सहयोग मित्रों मिलता हुआ दिख रहा है। साथ ही घर में कुछ बदलाव आपको काफी भावुक बना सकते हैं। अब बदलाव करना भी थोड़ा सा जरूरी है मित्रों, लेकिन आप अपनी भावनाएं उनके सामने जाहिर करने में नाकामयाब रहेंगे, जो आपके लिए बहुत खास है। मित्रों, अब यह बात भी सही है कि हर किसी के सामने अपनी भावनाओं का पिटारा ना खोले, वरना कोई लोग कैसे होते हैं और कौन लोग कैसे होते हैं कुछ पता नहीं लगता है और वे हमारी भावनाओं के साथ खेल कर चले जाते हैं। मित्रों, अटके कामों के बावजूद रोमांस और बाहर घूमना फिरना आपके दिलो दिमाग पर छाया रहेगा, लेकिन पहले जो जरूरी काम हैं उन्हें निपटा लें। आप बिना किसी वजह के कुछ लोगों के साथ उलझ सकते हैं। ऐसा करना आपके मूड को तो खराब करेगा ही, साथ ही इससे आपका कीमती समय भी बर्बाद होगा और अपने जीवन साथी के साथ आप प्यार और रूमानियत से भरे पुराने दिन एक बार फिर जी पाएंगे। बिना किसी का साथ पाए भी आप अपने समय का पूरा आनंद उठा पाएंगे। मित्रों, खीर का सेवन करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, क्योंकि वह दूध से बनी हुई वस्तु होती है। वहीं एक बात और आपको बता देते हैं कि मौज मस्ती की यात्रा और सामाजिक मेलजोल आपको खुश रखेंगे और जीवन में जिस सुकून की तलाश कर रहे हैं वही सुकून भी आपको देंगे। जो लोग काफी वक्त से आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे उन्हें कहीं से अचानक धन प्राप्त हो सकता है, जिससे जीवन की कई परेशानियां दूर हो जाएंगी। मित्रों, आपको बता देते हैं कि मोहब्बत की टीस आपको रात भर सोने नहीं देगी, क्योंकि आपका प्रिय और आप दोनों एक दूसरे को गहरी नींद में याद करेंगे। तो कहते हैं कि जब रिश्ता दोनों तरफ से बर्फबारी से और ईमानदारी से निभाया जाता है तो बेशक हमारी रातों की नींद उड़ जाती है। जो लोग शराब सिगरेट का सेवन करते हैं उन्हें दूर रहने की जरूरत है, क्योंकि मित्रों आप सभी को बता देते हैं इससे आपका कीमती समय बर्बाद हो सकता है। आपके और आपके जीवन साथी के बीच कोई बाहरी व्यक्ति दूरी पैदा करने की कोशिश कर सकता है। मित्रों, लेकिन आप दोनों चीजें संभाल लेंगे, रिश्ता भी और बाहर से दखल देने वाले लोगों को भी। भागदौड़ डीडीएच भरे दौर में हम अपने परिवार को कम समय ही दे पाते हैं, लेकिन परिवार के साथ बेहतरीन लम्हे गुजारने का यह उम्दा मौका है। तांबे के चेन में डाले गए रुद्राक्ष को धारण करने से प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे। मित्रों, उदास और अवसादग्रस्त न हो। रियल एस्टेट से संबंधित निवेश आपको अच्छा खासा मुनाफा देंगे और जिस नए समारोह में आप शिरकत करेंगे वहां से नई दोस्ती की शुरुआत होगी। आप जहां हैं वहीं रहेंगे, बावजूद इसके आपको एक नए और अनोखे लोक में आपका प्यार लेकर जाएगा। मित्रों, आप जिस प्यार की लंबे समय से अपेक्षा रख रहे थे और इंतजार कर रहे थे, वही साथ आपको प्राप्त होने वाला है और रोमानी सफर पर भी जा सकते हैं। भरपूर रचनात्मकता और उत्साह आपको एक और फायदेमंद दिन की ओर ले जाएगा। सुबह जीवन साथी से आपको कुछ ऐसा मिल सकता है जिससे आपका सारा दिन खुशगवार गुजरेगा। किसी भी काम को करने से पहले यह जान लें कि इसका परिणाम आपके ऊपर कैसा पड़ेगा। बेड के चारों कोनों में तांबे की कील लगाना स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहता है। मित्रों, तो आइए अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी एवं सिद्ध उपाय जो आपके जीवन मित्रों सुधार कर रख देंगे। मित्रों, शुक्रवार की शाम को शुद्ध देसी घी का दीपक घर के ईशान कोण में जलाएं। इस दीपक में थोड़ा सा केसर डालें और रुई के स्थान पर लाल रंग के सूती धागे का प्रयोग करें। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और इससे घर के सदस्यों में मधुरता आएगी और मां लक्ष्मी की कृपा भी प्राप्त होगी। मित्रों, सिर्फ एक दीपक लगाना है, इस तरह से वहीं आपको बता देते हैं। पूजा पाठ के समय हमारे शास्त्रों में सोमवार का एक बहुत ज्योतिषीय उपाय बताया है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सोमवार के दिन भगवान शिव को गुलकंद से बना पान, जिसमें सौंफ, सुपारी का चूरा और कथा मिला हो, अर्पित करने से सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। आपका परिवार आपके साथ है और प्रेम जीवन भी समृद्ध है। साथ में किया सफर आपके प्रेम की आग को और अधिक भड़का सकता है। इससे आप एक दूसरे से दूर रहने के बारे में कभी नहीं सोचेंगे। अपने जीवन साथी के साथ कुछ सुखदायक और रचनात्मक क्षणों को बिताएं और अपनी भावनाओं को भी व्यक्त करें, क्योंकि आपने बारे में सब कुछ बताने का इससे अच्छा समय आपको नहीं मिलेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जो विद्यार्थी बसंत पंचमी के दिन मां सरस्वती को सफेद चंदन अर्पित करता है और उनके मंत्र ए यू एम एन सरस्वती एन नम हम का 108 बार जाप करता है, उसे अपने करियर में तरक्की मिलती है और सफलता के अवसर प्राप्त होते हैं। नए रिश्तों को लेकर उत्साहित महसूस करेंगे, लेकिन किसी तरह का कोई वादा न करें।
आज आपके सितारे कुछ अद्भुत रोमांटिक पलों की ओर इशारा कर रहे हैं। और मित्रों, जो लोग रोजगार की तलाश कर रहे हैं तो इधर उधर भटक भी रहे हैं, तो उन्हें कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है जो काफी लंबे समय के बाद आपके जीवन में आएगी। वहीं मित्रों, ध्यान रखिएगा कि यह जो समय है यह आपके लिए विभिन्न स्रोतों से आय दिलाने वाला रहेगा। बीते समय में यदि आपने धन का निवेश किया भी था तो आपको उसमें लाभ हो सकता है और वह लाभ अब आपके सामने आएगा, क्योंकि मित्रों आपने बहुत सब्र भी किया था और सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। वहीं जो लोग विदेश जाना चाहते हैं तो उनका यह सपना बहुत ही जल्द पूरा हो सकता है। लेकिन आपको अपने भाई बहनों से किसी भी वाद विवाद में पड़ने से बचना बेहतर रहेगा, नहीं तो वह आपके रिश्तों में दरार डाल सकते हैं, क्योंकि मित्रों रिश्ता हमारी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण आभूषण है और यदि रिश्ते टूटते हैं तो फिर से जुड़ते नहीं हैं, क्योंकि उनमें गांठ पड़ जाती है। वहीं मित्र जीवन साथी से आपको सहयोग व सानिध्य में भरपूर मात्रा में मिलता दिख रहा है। आप आपके लिए कोई परिजन समय पर मदद दे पाएंगे और दे भी सकते हैं, जिसके कारण आपका आत्मविश्वास और गहरा होगा और आपके अंदर एक बहुत ही बढ़िया सकारात्मक वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में जो लोग प्रयास कर रहे हैं तो उनको भी कोई बेहतर अवसर मिल सकता है, जिससे उनके जीवन में खुशियां फिर से दस्तक देगी, सारे दुख दर्द मिटेंगे। वहीं मित्रों ध्यान रखिएगा कि आपको अपने घर परिवार में चल रही कलह के कारण परेशानी होगी, लेकिन यदि उसका समाधान करने को मिले तो आपको उसमें दोनों पक्षों की सुनना होगा। एक पक्ष से सुनकर आप एक निर्णय नहीं ले सकते हैं। इसलिए मित्रों, परिवार की चाहे छोटी हो चाहे बड़ी कला हो, बैठकर सुलझाएं, राय लें और सभी मिलजुल कर आपस में प्रेम से रहें, यही आपको सलाह दी जाती है। तो मित्रों, यदि आपने दोनों पक्षों की नहीं सुनी और ऐसा नहीं किया तो इसके कारण होगा यह कि आपको भी खरी खोटी सुनने को मिल सकती है, जिससे आपकी छवि भी थोड़ी सी डगमगा सकती है। मित्रों, कार्य क्षेत्र में भी आपकी कुछ अटकी हुई योजनाएं सक्रिय नजर आएगी और जिन पर आपको फोकस करना होगा तभी आप उनको सफल कर पाएंगे। मित्रों, आपको अपने माता-पिता द्वारा कोई उपहार प्राप्त हो सकता है, जिसके कारण आप प्रसन्न रहेंगे। अब आपको अपनी संतान से संबंधित कुछ समस्याओं के लिए उनके गुरुजनों से भी सलाह मशवरा करना होगा, तभी आप उनका समाधान जो है आसानी से खोज सकेंगे। अब जब आपको समाधान मिलेगा तो आपके जीवन में बहुत ही बढ़िया वृद्धि होगी। और वही मित्रों, आप एक ही कार्य को करके बोर हो चुके हैं तो अब आपको परिवर्तन करना है, बदलाव करना है, क्योंकि यह बदलाव आप अपने लिए करेंगे तभी जीवन में आप आगे बढ़ पाएंगे। जी हां मित्रों, अब ध्यान से सुनिएगा कि आपको क्या करना है। यदि आपके जीवन में जो मानसिक समस्याएं चल रही थीं तो उनसे आपको छुटकारा मिल सकता है, फिर चाहे वह मानसिक समस्याएं बड़ी हो चाहे छोटी हो। मित्रों।